Chhattisgarh का विधानसभा मानसून सत्र 18 से 21 जुलाई तक आयोजित है। इसके पूर्व नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल ने विधानसभा सत्र को लेकर बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि Congress के भूपेश सरकार में अब तक एक भी सत्र में अपनी पूरी अवधि नहीं की है। उन्होंने सरकार पर आरोप लगाया कि प्रदेश की सरकार विधानसभा में जवाब देने से बचना चाहती है।
18 जुलाई से 21 जुलाई तक Chhattisgarh विधानसभा का मानसून सत्र आहूत किया गया है। दुर्भाग्य यह है कि इस पूरे कार्यकाल में जब से श्री Bhupesh Baghel जी मुख्यमंत्री बने हैं, Chhattisgarh में Congress की सरकार बनी है, विधानसभा का कोई भी सत्र अपनी अवधि पूरा नहीं कर पाया। जो निश्चित तिथि थी उसमें वो पूरा नहीं हो पाया, उसके पहले ही विधानसभा का सत्र समापन हो गया। यह इस बात का घोतक है कि Chhattisgarh की Congress सरकार, यहां की भूपेश सरकार विधायिका के ऊपर में विश्वास नहीं करती, विधायिका का अपमान करती है। वह सदन में चर्चा से भागना चाहती है, बचना चाहती है। लेकिन हम भूपेश जी को कहना चाहते हैं कि लोकतंत्र का पावन मंदिर है विधानसभा। सवाल तो पूछे जाएंगे और जवाब तो देना होगा।
न्यू वीडियोस की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें Indian News को और बेल आइकन को दबाएं।
ये है इंदू ब्रॉडकास्टिंग प्राइवेट लिमिटेड और आप देख रहे हैं Indian News. हर पल, हर क्षण, हर सच।